नमस्कार दोस्तों, हमारे YouTube channel crazy India पर आपका हार्दिक स्वागत है। इस पौधे का हर अंग दवा है। ये बाहर निकले पेट को कम तो गठिया 21 दिन में समाप्त कर सकता है। इसका दूध उड़े हुए बालों को दोबारा से उगा देता है। दोस्तों, वैसे तो ये पौधा हर जगह देखने को मिल जाता है, लेकिन इसके उपयोग की जानकारी कम लोगों को है। तो यहां हम आपको इसके प्रयोग की जानकारी देने वाले हैं। आक, अर्क के पौधे उसर और ऊंची भूमि में प्राय सर्वत्र देखने को मिलते हैं। इस वनस्पति के विषय में साधारण समाज में यह भ्रांति फैली हुई है कि आक का पौधा विषैला होता है तथा यह मनुष्य के लिए घातक है। इसमें किंचित सत्य जरूर है, क्योंकि आयुर्वेद में भी इसकी गणना उपविषयों में की गई है। यदि इसका सेवन अधिक मात्रा में कर लिया जाए तो उल्टी दस्त होकर मनुष्य यमराज के घर जा सकता है। इसके विपरीत यदि आग का सेवन उचित मात्रा में योग्य तरीके से चतुर्वैद की निगरानी में किया जाए तो अनेक रोगों में इससे बहुत बड़ा फायदा देखने को मिलता है। इसका हर अंग दवा है, हर भाग उपयोगी है एवं यह सूर्य के समान तेजस्वी और पारे के समान उत्तम और दिव्य रसायन है। दोस्तों, इसका पौधा अकोवा एक औषधीय पादप है। इसको मधार, मंदार, आक, अर्क भी कहते हैं। इसका वृक्ष छोटा और छत्तादार होता है। पत्ते बरगद के पत्तों के समान मोटे होते हैं। हरे सफेदी लिए पत्ते पकने पर पीले रंग के हो जाते हैं। इसका फूल सफेद छोटा छत्तादार होता है। फूल पर रंगीन चतियां होती हैं। फल आम के तुल्य होते हैं जिनमें रुई होती है। आग की शाखाओं में दूध निकलता है, वह दूध विष का काम देता है। आग गर्मी के दिनों में रेतीली भूमि पर होता है, चौमासे में पानी बरसने पर सूख जाता है। तो आइए दोस्तों जानते हैं आग के अद्भुत प्रयोगों के बारे में। आग के पौधे की पत्ती को उल्टा कर पैर के तलवे से सटाकर मोजा पहन लें। सुबह और पूरा दिन रहने दें, रात में सोते समय निकाल दें। एक सप्ताह में आपका शुगर लेवल सामान्य हो जाएगा, साथ ही आपका बाहर निकला पेट भी कम हो जाएगा। आग का हर अंग दवा है, हर भाग उपयोगी है। यह सूर्य के समान तेजस्वी और पारे के समान उत्तम तथा दिव्य रसायन है। कहीं कहीं इसे वनस्पतिक पारद भी कहा जाता है। आग के कोमल पत्ते मीठे तेल में जलाकर अंडकोष की सूजन पर बांधने से सूजन दूर हो जाती है तथा कड़वे तेल में पत्तों को जलाकर गर्मी के घाव पर लगाने से घाव अच्छा हो जाता है।
इसके कोमल पत्तों के धुएं से Bawasir शांत होती है। आग के पत्तों को गर्म करके बांधने से चोट अच्छी हो जाती है, सूजन दूर हो जाती है। आग की जड़ के चूर्ण में काली मिर्च पीसकर मिला लें और छोटी छोटी गोलियां बनाकर खाने से खांसी दूर होती है। आग की जड़ की राख में कड़वा तेल मिलाकर लगाने से खुजली अच्छी हो जाती है। आग की सूखी डंडी लेकर उसे एक तरफ से जला लें और दूसरी तरफ से नाक द्वारा उसका धुआं जोर से खींचें। इससे सिर का दर्द तुरंत अच्छा हो जाता है। आग का पत्ता और ठंटल पानी में डाल रखें, उस पानी से आप दस्त लें तो Bawasir अच्छी हो जाती है। आग की जड़ का चूर्ण गर्म पानी के साथ सेवन करने से उपदंश रोग अच्छा हो जाता है। उपदंश के घाव भी आग का चूर्ण छिड़कने से ठीक हो जाते हैं। आग ही के काढ़े से घाव आपको धोना है। आग की जड़ को पानी में घिसकर लगाने से नाखूना रोग अच्छा हो जाता है। आग की जड़ छाया में सुखाकर पीस लें और उसमें गुड़ मिलाकर खाने से शीत ज्वर शांत हो जाता है। आग की जड़ दो सेर लेकर उसको चार सेर पानी में पकावें। जब आधा पानी रह जाए तब जड़ निकाल लें और पानी में दो सेर गेहूं छोड़ें। जब जल नहीं रहे तब सुखाकर उन गेहूं को पीसकर पाव भर आटा की बाटी या रोटी बनाकर उसमें गुड़ और घी मिलाकर प्रतिदिन खाने से गठियाबादी रोग दूर हो जाते हैं। बहुत दिन 21 दिन में गठिया रोग आपका सही हो जाता है। बहुत दिनों तक आपको इसको खाने की जरूरत नहीं है। आक का दूध पाँव के अंगूठे पर लगाने से दुखती हुई आंख अच्छी हो जाती है। Bawasir के मस्सों पर लगाने से मस्से जाते रहते हैं। जहां के बाल उड़ गए हों वहां पर आक का दूध लगाने से बाल उगाते हैं, लेकिन ध्यान रहे इसका दूध आंख में नहीं जाना चाहिए, वरना आंखें खराब हो जाती हैं। दोस्तों, इनमें से किसी भी प्रयोग को आप कर सकते हैं, पर आपको प्रयोग करते समय सावधानी अवश्य रखनी है, क्योंकि आग का प्रयोग बाहरी प्रयोग के लिए है। इसका सेवन कदापि ही नहीं करना चाहिए, ना ही इसको दूध को आंखों में जाना चाहिए। तो दोस्तों, आप भी आग का प्रयोग करके इससे होने वाले फायदों को उठा सकते हैं और बहुत सारी बीमारियों से बचे रह सकते हैं। तो दोस्तों, यह थी हमारी वीडियो। अगर आपको हमारी वीडियो अच्छी लगे या इससे आपको कोई जानकारी प्राप्त हो तो प्लीज़ आप हमारी वीडियो को लाइक व शेयर करना ना भूलें। इसके साथ साथ आप हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें, क्योंकि इस चैनल पर आपके लिए हम ज़बरदस्त टिप्स लेकर आते हैं, जिससे कि आप अपने जीवन को सुखमय बना सकते हैं और सुखमय जीवन जी सकते हैं। धन्यवाद दोस्तों।